भक्ती वेदान्त मंदिर पर एक प्रैस्वारता कायोजन किया गया जिसमें 15 दिसम्बर से 23 दिसम्बर तर भक्ती वेदान्त मंदिर के प्रकटोच सब मनाय जानी की बात कही। भक्ती वेदान्त मंदिर का स्वरूप समस्त समाज में संसकारों की जागरती भ्रमचार बालकों के वेद व्याकरन आदी की सिक्षा के साथ स्रेस्ट विद्या जागरती के कारे में कारेरत है। लक्षे को लेकर किया जाएगा। रितिक अगरवाल व्रंदावन समाचार 24 धाम भक्ति वेदान्त मंदिर का ये प्रथम पातोत्सों महुत्सों का समायोजन का सुवारम्व हम 15 दिसंबर से लेकर के 23 दिसंबर तक कर रहे हैं। शिर्मद विंदावन धाम की भूमी जो राधा रानी जी की कृपा इस्थलील नंजननी बर से विशाल कारीकिम हमने किया था। इस वार कॉरोना को देखती हुए हमने सीमित दाइरे में इस कारीकिम को रखा है लेकिन परंपरा हमारी बनी रहे। जब जे तक शिडाम कथा का समायोजन है विशन भी देती रहेंगी। शाथ साथ में हमने इसमें विद्शी संबिलन तारीका है। 18 तारीक का विद्शी संबिलन है जिसमें उन्होंने विशाय रखा है कि नारि के संसकार अभिशींचन में हमारे जो विश्ट संत हैं विद्दजन वो आकर के भगवती जमना जी आज गंगा जी की काफी चिंतन हो रहा है और काफी कुछ सरकार ने किया है उसके लिए बहुत-बहुत अभीनिदन करते हैं लेकिन कारी हर्दम बकाया रहता है साथ-साथ में जब भी हम गंगा जी की बात करते हैं तो आवाक रूप से जमना का नाम निकल ही आता है जमना जी का इसलिए जो प्रियतने गंगा जी के लिए के गये हैं वैसे ही प्रियतने यमना जी के लिए भी होना चाहिए क्योंकि जब भी कोई आता है पुष्टी मार्ग में तो विशेश रूप से जमना मार करेंगे उसमें संत सम्मिलन में साथ साथ में एक युवात लड़ी जो बहुत ज़्यादा तरह हम एलेक्टानिक और तमाम चीजों की ओर चले जा रहे हैं मुबाल आजी में लगे हुए हैं इसको अध्यात में किस उपकार से सजाने और अपने जीवन को समाने की प्रणा देत यह हमने बीश तारीक को युवात समिलन भी यहाँ पर रखा हुआ है इसके साथ साथ में दिल्ली की जो हमारी संकीरतन मंडली है वो भी यहाँ पर आ करके अपना सुंदर कांड़ परिस्तुत करेंगे और साथ साथ में ब्रिज रच्षिक जी के माध्यम से भजिनों का कारि अब भी विविन्य रासीला का भी समयोजन प्रारम के 15,16,17 तारिक को परति दिन सामको रखा गया है इन विविन्य कारिक्रमों में हम समस्त आप सभी को अंता करन से आवंतरत करते हैं आप सभी आएं और अपना स्थान समझते हुए यहाँ के विन्य कारिक्रमों में लाव लेकर के अपने जिवन को सर्फक करें इन इस यही मेरी आग्रह है और उन्वावना है